द्धमपद 54-55, 54-55, सावित्ती की कता है, बहुत इंट्रेस्टिंग और छोटी सी कता है, आनन्द थेर, आनन्द भगवान बुद्ध के तथागत बुद्ध के भाई भी हैं और उनके मेनेजर भी हैं, तो कि सारी ववस्ता वोई देखते हैं, मगर आरत नहीं है, तो वो एक जगे शांती में बैटे हुए ध्यान साधना कर रहे हैं, और वहीं पास में फूलो का एक बाग है, गुच्छा है, वो ध्यान करते करते हैं, महसुस करते हैं कि कभी-कभी तो जो फूलो की गंद है, वो कभी-कभी नहीं आती, फिर वो ध्यान से देखते हैं और देखते हैं तो पाते हैं कि जब हवा चलती है, तब तो फूलो की गंद आती है, और जब हवा नहीं चलती है, तब फूलो की गंद नहीं आती है, तो उन्हें बड़ी जग्यासा होती है, कि फूल इतने तीब गंद वाले होते हैं फिर भी उसकी जो खुशु है या जो उसकी बदू है या जो उसकी गंद है वो चारो तरफ नहीं फैल पा रही है जबकि ये हवा के साथ बह रही है ऐसा कैसे हुआ इस जिग्यासा को सांथ करने के लिए वो भगवान बुद्ध के पास जाते हैं पूरा बटांद बताते हैं और उनसे पोस्ते हैं कि क्या ऐसा हो सकता है कि फूलों की गंद चारो तरफ बह जाए और सब को मिले चाए हवा चले या ना चले तब भगवान बुद्ध ये गाथा नमबर 54 और 55 55 और 55 नमबर की कहते हैं जो इस प्रिकार है ने पुफ गंधो पटीवात मेती ने चंदनंग तगर मलिका वा सतंच गंधो पटीवात मेती सब्बा दिसा सब्पुरिसो पवायती ने पुफ गंधो पटीवात मेती ने माने नहीं पुफ गंधो माने हैं फूल की गंध और पटीवात मेती का मतलब है वात माने होता है हवा और पटी माने होता है पृती और मेती माने जाती है यानि बहती है तो फूलो की कोई भी फूलो की जो गंध है वो हवा के विरोद में नहीं बहती है इसका मतलब ने चंदनंग तगर मल्लिकावा ने चंदनंग ना ही चंदनंग की खुश्पू और ना ही तगर तगर एक पौधे का नाम है एक द्रव्य पधार्त है जो बड़ा खुश्पुदार है तगर मल्लिकावा और मल्लिका बोलते हैं चमेली को यानि चमेली को या जो तगर का द्रव्य है वो भी हवा के विपरीत में उनकी गंद नहीं फैलती सतंच गंदो पटीवात मेती सतंच गंदो यानि जो सजजन पुरुस होते हैं सतंच माने सत होते हैं सतंच गंदो पटिवात मेती उनकी जो गंद है पटिवात मेती प्रती हवा के बहती है यानि सजन पुरसों की जो गंद है हवा के विप्रीत भी बहती है सब्बा दिसा सब पुरिसो पवायती सब्बा दिसा सब पुरिसो पवायती सब्बा दिसा, सारी दिसाओं में, सब दिसाओं में सपुरिसो, सपुरिस का मतलब है सत्पुरिस, जो अच्छे सजन पुरोस है सपुरिसो, पवायती, और पवायती का मतलब है उनकी सुगंदी फैलती है, हवा चलती है पवायती जो बनाए है, वो पवन से बनाए रहे हैं कि चाहें चमेली की खुशूर है चाहें तगर की है चाहें वो फूलों की गंद है कोई भी गंद हवा के विपरीत नहीं बैती मगर सज्जन जो पुरुस होते हैं जो अच्छे सत पुरुस होते हैं उनकी जो खुशूर है वो चारो दिसाओं में हवा के विपरीत भी सुगंदित होती है ऐसा वो पहली गाथा में बताते हैं दूसरी गाथा इस प्रिटार है चंदनं तगरं वापी का मतलब है चंदन है या तगर है चंदन की खुसूर है या तगर की खुसूर है वापी मतलब वा माने या और पी बाने पी माने भी या भी उप्पलंग अथवस्की उप्पलंग जो बोलते हैं वो कमल को बोलते हैं उप्पलंग अथवस्की अथ का मतलब है चाहें हैंस इस प्रिकार से और वस्की का मतलब है चमेली का पौधा चाहें चमिली की है, चाहें कमल की है, चाहें चंदन की है, चाहें तगर की है एते संग गंद जातानंग एते संग, एते संग का मतलब है यह सभी यानि यह सभी जो है जातानंग, गंद जातानंग जातानंग का मतलब होता है पैदा करने वाले और गंद जातानंग का मतलब है गंद पैदा करने वाले यानि ये सबी जो गंद पैदा करते हैं गंद देते हैं सील गंदो अनुत्तरो अनुत्तरो का मतलब है जिसका कोई उत्तर ना हो ला जवाब हो, अधित्य हो जिसकी कहीं कोई कंपरिजन नहीं कर सकता कहीं जवाब नहीं है इन खुस्वों के आगे ये जो जितनी सारी खुस्वों हैं सारी फी की पर जाती हैं सील गंद की खुस्वों के आगे ऐसा वो बताते हैं जैसे पहली गाथामन उन्हें कहा गाथा नमर चवण में ने फूलों की गंद ने चंदन की गंद या सुगंदित मलिका की गंद हवा की विप्रीत बहती है सज्जन की गंद हवा की विप्रीत बहती है सज्जन पुर्स ही गंद सब दिसाओं में बहती है यह है गाथा नंबर 54 और 55 आप अगर गंद में जाएंगे तो आपको यह पता चलेगा कि पुराने समय में गंद को वैपार लोग करते थे वो गंद निकालते थे, खुषपू निकालते थे दुरगंद निकालते थे, सुगंद निकालते थे फूल और वगरा से और उसको वैपारी करके बेश थे इस गंद बेशने वाले लोगों को या गंध का वैपार करने वालों को या गंध बनाने वालों को या गंध को मैनुफेक्चर करने वालों को या गंध के जो विशेशक लोग होते थे उनको गंधी बोलते थे बाद में ये गंधी के नाम से होने लगा ये आपको वहीं मिलेंगे जहां पे फूल ज़्यादा होते हैं वहीं ये पाए जाते हैं आज भी भारत में बहुत सारे लोग अपने नाम के पीछे गंधी या गंधी या गंधक लगाते हैं ये गंधक या गंधी या गंधी भही परानी भाषी पाली भासा का सद्ध है जो पुराने लोग पाली के समय गंद का व्यापार करते थे और ये इरान इरान तक पूरे गंद का व्यापार भारत से होता था भारत गंद के छेत्र में बहुत बड़ा व्यापारी था और बहुत लोग पैसे वाले गंद के व्यापार में हुए हैं आज भी गंद का वेपार बहुत जाता होता है जिसको फिलोरेसेंट या सेंट बोला करते हैं अभी तो जो गंद है वो बड़ा अजीब सा सब्द हो गया है क्योंकि लोग सील की गंद को भूल गए है यानि सदाचार और जो सत्यता है और जो चोरी नहीं करना हत्या नहीं करना चकारी नहीं करना इसकी खुस्वू को लोग भूल गए इसकी खुस्वू की उनको जरुत नहीं है यानि इमानदारी की खुस्बू को किसी की जोत नहीँ है सबको बेई मानी का गंद का सेंट चाहिए सबको बेई मानी की गंद लगा लेते हैं सरीर के 22 के 22 अंगों पर लोग क्रीम और सेंट और पता निक क्या-क्या लेप लगाके अपने आपको सुगंधित करने में लगे हुए है जबकि प्राकर्टिक समय में जो सुगंध होता था जो सुगंध होती थी वो आदमी का सील और सदाचार होता था जिसमें सील सदाचार होती थी उसमें अपने आपी सुगंध आती थी एक प्राकर्तिक बात है कि भगवान बुद्द जहां रहते हैं उसको गंद कुटी बोलते हैं गंद कुटी के यहां दो मतलब हैं एक तो यह है कि जो व्यक्ति सीलो सलाचार पर चलता है उसके सरीर में जो केमिकल लेक्षन होती है वो बहुत अच्छी होती है और उनसे सरीर में इसमेल आती है यह सरीर में जो खुस्बू है आपको अगर कोई नवजाद बच्चे को गोदन उठाएंगे तो नवजाद बच्चे को अगर आप प्यार करके थोड़ा पास लेके आएंगे तो आप धे देखेंगे कि उस से एक स्मेल आ रही है गोड़ी अच्ची है जो सरीर की गंद होती है यह जो सरीर की गंद है यह दीरे-दीरे खतम हो जाती है जब आदमी पाप करमों में चलता है जब आदमी चोरी, चकारी, वेबचार, जूट और मिथ्या, चरण, शराब, जुवा, अफीम ये सब खेलने लगता है करने लगता है तो उसके सरीर में से फिर बदवू आनी सुरू हो जाती है तो लोग डियोडरेंट लगा के इसको दूर दूर करते है या अगर मुह में आ रही है तो लिस्निन लगाते है या कुछ लगाते है तो इसको दूर करते है या सरीर से दुरगंद आती है कि कहते हैं तो अच्छे खुसूदार साबूं से नाली तो थोड़े देर के लिए वो थोड़ा खुसूदार से आने लगी फिर बदल जाती है मगर पुराने समय में जो लोग सील का पालन करते थे सील में एक अमाल की बात थी कि सील के आच्रण से तो सब लोग खिसते ही थे उसके सरीर से भी बच्छों वाली जो सुगंद आती है जो प्यूरटी की सुगंद आती है वो रहती थी अगवान बुद्ध जिस कुटी में रहती थे थे उसको गंद कुटी बोला करते थे यानि कि वो रहती विपस्णा सादर रहते प्यूरट थे कि उनकी कुटी में से एक गंद आती थी जो खिचे चले आती थे लोग उसकी तरफ उसको गंद कुटी के नाम से पूरी तरफ बोला गया है और ये गंद कुटी कोई जोटी बात या कोई ऐसा नहीं है कि इसका कहीं उधार ना हो सके जिन घरों में सुख और शान्ती होती है उनके घरों में से एक अजीब सी खुश्बू आती है जिन घरों में शराब जुआ वेवचार रिस्वत खोरी जमा खोरी कतल मार काट होता है उस घर की हर चीज में से बदू आती है हर चीज में से ऐसा लगता है कि आग निकल रही है आपको अगर यकीन न हो तो आप इसको देख सकते हैं कि लोग अपने सारे काम-काम अपना घर छोड़ चाड़के और कहां जाते हैं उन जगह जाते हैं जहां उनको लगता है कि यहां हमें मन को शांती मिलेगी कोई बाग में बैठता है, कोई फ़ारिम बैठता है, कोई समुदर किनारे शांत बैठता है कोई कहीं एकांध में बैठता है, कोई किसी कमरे में जहां खास हो, वहां बैठता है जो मन का सच्चा हो, मन की सच्ची हो जिसका मन बिलकुल मिटू हो, बचो जयसा हो जो बिलकुल ही मन में कड़वाट ना रखती हो, ना रखता हो तब हमें वहाँ शानती मिलती है इससे भी बड़ा उधारण है कि जब हम बहुत ज़्यादा परशान होते है तो हम अपने उस सबसे अजीज को जो सबसे प्यारा होता है जो सबसे अच्छा होता है उसी को हम फोन करते है उसी से बात करने कुछ करते है ताकि हमें वहां से उसके मन की शांती फोन के द्वारा उसकी बात द्वारा हमें मिले और हमारा मन मी सांत हो जाए ये गंद कुटी का बड़ा चमतकार है जो लोग विपसना साधना करते हैं उनके घर में अगर आप जाएंगे तो एक अजीब सी सान्ती एक अजीब सी खुशू मिलती है जो आप महसुस करते हैं जो बश्पन में आपके मा के पेट से पैदा होते समय आपके सरी में रही है धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को पर आट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है आपको छूट है ये सभी copyright free हैं आप अपने facebook पे अपने page पे अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या permission लेने की बिलकुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ वितना right हैस पे कि हम इसको load कर देते हैं बाकी सार जरी ने बच्चाम। तंगम से नंगाच्छाजी तनगमस का है कि बताता सी शाथ। संगं सरनं गच्छाम। दूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छाम। दूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छाम। दूतियं पी दम्मं मर्सनु गच्छाम। पूतियं पी दम्मं सर्नं गच्छामी ततियं पी संदों सर्नं गच्छामी पी गुतं सर्नं गच्छामी ततियं पी दम्मं सर्नं गच्छामी ततियं पी दम्मं सर्नं गच्छामी ततियं पी संदों सर्नं गच्छामी तेतियम पिसन्दम सर्नम तर्शामी साथो साथो साथो